वेलकम. आज से हम जो है इस Roland S P D twenty pro Octapad में पेज एडिटिंग सीखने वाले हैं। तो इस ऑक्टोपेड में जो है पेज एडिटिंग को सीखने से पहले इसके सभी स्विच के बारे में जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है और इसके कुछ फ़ंक्शंस के बारे में जानना भी ज़रूरी है। हालाँकि हम इसके कुछ फ़ंक्शंस को जो है हम आगे चलकर जानते जाएँगे जब हम इसके सेटिंग्स वगैरह में अंदर जाते जाएँगे तो। तो चलिए मैं जो है सबसे पहले इनके इन सभी स्विच के बारे में आपको अवगत करा देता हूँ। ये जो स्विच दिख रहा है जिस पर किट लिखा हुआ है और नीचे में लॉक, तो यह जो है किट स्विच है और इससे जो है हम पूरे किट को एक पेज को लॉक कर सकते हैं, जिसके बाद से जो है कोई भी इधर का स्विच वर्क नहीं करेगा, नहीं प्लस माइनस का, नहीं ये इनमें से कोई भी। तो इसे लॉक कैसे करते हैं, तो इसे लॉक करने के लिए जो है शिफ्ट और इसके बाद जो है किट को प्रेस किया जाता है। जैसे देखिए शिफ्ट किट, पैनल लॉक हो गया। अब यहाँ से कोई भी हम की को प्रेस करेंगे तो कुछ भी काम नहीं करेगा और इसे पुनः अनलॉक करने के लिए शिफ्ट प्लस किट, तो ये अनलॉक हो जाएगा। देखिए सारी लाइटें इधर जल गई है। और इसका काम क्या है, जैसे कि हम किसी भी दूसरे फंक्शंस में रहते हैं, जैसे कि आ, मैंने ये I N S T लिखा हुआ है, इस स्विच को प्रेस किया। अब जो है मैं ये स्टेज प्रोग्राम में कर रहा हूँ स्टेज पर। अब जो है मुझको तुरंत से जो है किट मोड में आना है, यानी कि मुझे प्ले करना है और मुझे जो है पेज भी बदलना है, तो मैं इस किट को सीधे प्रेस कर दूंगा तो सीधे ही आ जाएगा। यदि हम जैसे इधर रहते हैं, कहीं भी ले लीजिए, एक जगह ले लेता हूँ मैं, इधर आ, जैसे इधर है, तो यहाँ से अगर हम एग्जिट करेंगे तो ये एक एक बार होगा, तो सीधे जो है आ, हम यहाँ से इसको प्रेस करेंगे तो ये सीधे हमारे किट मोड में आ जाएगा, यानी कि ये हमारे प्लेइंग मोड में आ जाएगा, एडिटिंग मोड से बाहर। तो इस काम के लिए इस किट स्विच का यूज करते हैं। अब जो है इसमें देखिए दो डिस्प्ले दिए हुए हैं, तो यहाँ पर जो है केवल हमें पेज नंबर को दर्शाता है, यहाँ पर कोई भी चीज़ और नहीं बताता, जैसे कि पिच वगैरह, वॉल्यूम को कुछ भी नहीं। यदि हम किसी भी फंक्शन में रहेंगे तो हम जिस नंबर के पेज में रहकर वो एडिटिंग कर रहे होते हैं तो वो नंबर यहाँ पर रहता है। और ये तो हमारा डिस्प्ले है, इस पर सभी चीज़ें दिखाई देती हैं, पिच ट्यूनिंग वगैरह जो भी करें हम। और ये डिस्प्ले के नीचे जो दो बटन है, एक लेफ्ट साइड है और एक राइट साइड, तो इनको जो है पेज बटन पेज बटन कहा जाता है। जैसे कि ये हमारे कॉपी है तो इसको जैसे हम पेज बोलते हैं तो सेम उसी तरीके का है। तो जैसे कि हम किसी भी फंक्शन में जाते हैं तो वहाँ पर जो है अलग-अलग पेज हैं, तो एक-एक पेज में आ, कई सारे फंक्शन हैं, तो उनको जो है हम प्लस माइनस करते हैं, उनकी सेटिंग्स करते हैं।
जैसे कि इसका यूज़ कैसे करेंगे देखिए, ये मैंने यहाँ पर अदर बटन है, एक मिनट, देखिए अदर बटन प्रेस किया तो जैसे हम सबसे पहले अदर बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पर डीके का ऑप्शन आता है। तो मान लीजिए कि मुझे इसके आगे जो और भी फंक्शंस हैं उसे देखना है तो ये राइट वाले बटन को प्रेस करूँगा तो देखिए चेंज हो रहा है ये। तो इस तरह से जो है हम ये पेज बटन का उपयोग करते हैं। तो इनका जो है उपयोग हम और का कहाँ कहाँ करेंगे हम आगे जानते जाएँगे। और ये प्लस माइनस का तो जानते ही हैं पेज को आगे पीछे करने के लिए, साथ ही कोई भी वॉल्यूम ये हमारा डीके यहाँ पर लिखा है तो इसको कम ज़्यादा करने के लिए, सब करने के लिए किया जाता है। और भी इनका बहुत से उपयोग हैं। अब चलिए शिफ्ट बटन, तो शिफ्ट बटन तो शिफ्ट बटन का जो है खुद का अपना कुछ भी नहीं है। जब हम शिफ्ट बटन के साथ किट लॉक को प्रेस करते हैं तो किट लॉक या अनलॉक होता है हमारा पैनल। और जब हम शिफ्ट बटन के साथ साउंड ऑफ को या ये एग्जिट वाले स्विच को प्रेस करते हैं तो जो है जब जैसे कि हमने कोई लंबा साउंड वाला कोई इंस्ट्रूमेंट अचानक से प्ले कर दिया या गलती से प्ले हो गया, जैसे कि क्रेश है तो ठस करता बहुत जोर बहुत देर तक, तो उसको जो है अगर हमें तुरंत ऑफ करना होगा तो हम उन दोनों बटनों की मदद से करते हैं। और जो है यदि इस पेड का वॉल्यूम मैंने हंड्रेड रखा है तो अगर मैं चाहता हूँ कि इन आठों पैड में यानी कि एक पेज के लिए ये यूज होगा, तो आठों पैड में मुझे हंड्रेड ही वॉल्यूम रखना है, तो मैं शिफ्ट प्लस इंटर करूँगा तो देखिए सेट ऑल पैड्स यहाँ पूछ रहा है कैंसिल या ओके। तो हमें कैंसिल के लिए एग्जिट करना पड़ता है और ओके के लिए इंटर। तो जैसे मैं इंटर कर दूंगा तो सभी में जो है सेम रह जाएगा। जैसे यहाँ पर 50 है डीके, ये इसमें कुछ पेज मैंने एडिट नहीं किया है, चलिए इसको मैं 55 कर देता हूँ और इसे मैं सेट ऑल करता हूँ, शिफ्ट सेट ऑल ओके। देखिए कंप्लीट। यहाँ किसी भी पैड में देखिए सभी पैड में सेम है 55 डीके। और ये यहाँ पर आप पैड संख्या देख सकते हैं। तो इस तरह से ये होता है। और ये जो है केवल एक लेयर के लिए होता है। अगर आप दूसरे लेयर का भी सेम करना चाहें तो दूसरे लेयर में भी सेम अलग से होता है। तो इसे मैं जो है 50 ही रखता हूँ। हमें जो है आगे चलकर पेज एडिटिंग इस पर ही सीखना है। तो इसका तो इतने मैंने यूज बताए। अब जो है हम आगे चलते हैं। यहाँ पर जो है मैं आपको आ, कोई भी साउंड को ऑफ करके बता देता हूँ एक बार। यहाँ पर मैं कोई भी इंस्ट्रूमेंट ले लेता हूँ, जैसे ये साउंड है तो इसे मुझे तुरंत ऑफ करना है तो देखिए इस तरह से ऑफ हो जाता है।
अब चलते हैं इंटर बटन की तरफ। इंटर बटन, इंटर के स्विच को हम जानते हैं। तो इंटर के स्विच में जो है हम क्या करते हैं, एक तो ये शिफ्ट के साथ इसको प्रेस करने से सेट ऑल होता है, ये जान गए। अब इसके बाद जो है हम किसी भी फंक्शंस में रहते हैं तो वहाँ पर जो है हमें जब आगे जाना होता है, उस पर घुसना होता है, जैसे हम ये पेज बटन की सहायता से आते हैं, ये डी के हो गया, ये पेन, एक मिनट, ये जैसे लेयर ई क्यू, तो यहाँ पर देखिए क्या आप इंटर करना चाहते हैं करके इंटर करके पूछ रहा है, यहाँ पर लाइट भी जलेगी, तो आप इंटर करेंगे तो वहाँ पर इंटर हो जाएंगे, आप वहाँ पर प्रवेश कर सकते हैं। फिर वहाँ से आप जो है अलग-अलग ये पेज बटन की सहायता से या ये प्लस माइनस की सहायता से जो भी काम करना होगा वो कर सकते हैं। अब चलिए हम इंस्ट्रूमेंट में आते हैं। तो यहाँ से जो है हम अपने इंस्ट्रूमेंट का सिलेक्शन करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए क्या लगा हुआ है, यहाँ पर B D zero zero one, ये बी जीरो वन, ये कोष्टक में बी जीरो वन क्यों लिखा है, तो ये बी जीरो वन जो लिखा है ना, तो ये जो है हमारे जो ओल्ड ट्वेंटी ऑक्टोपेड था तो उसके हिसाब से यहाँ पर लिखा है। और आप जो है इस ऑक्टापेड में आ, किसी सीरीज को, जैसे कि हमारे ओल्ड ट्वेंटी में था B series, L series, I series, तो उस तरीके का इसमें सीरीज है। और हम सीरीज को जो है सिलेक्ट कहाँ से करेंगे, हम अपने पेज बटन की मदद से करते हैं। तो देखिए यहाँ पर बी डी लिखा हुआ है ना, तो ये सीरीज है, उनका जो भी इंस्ट्रूमेंट का सीरीज दिया हुआ है इन्होंने। तो हम पेज बटन की सहायता से जो है हम सेट कर सकते हैं। जैसे कि ये बी डी सीरीज है, अब इसके बाद आएगा सॉरी, ये प्लस माइनस की बटन से हम सीधे जाते हैं किसी भी सीरीज में, या फिर अगर इंस्ट्रूमेंट चेंज करते हैं तो उसका क्रम आगे बढ़ते जाएगा। तो जैसे ये S N series, snare, T M tom, H H hi hat, तो ऐसा इनका सीरीज है। तो जो है आ, हमें आ, जब सीरीज वाई हमें किसी दूसरे ही मतलब सीरीज के इंस्ट्रूमेंट को चाहिए तो हम जो है बी डी जो लिखा हुआ है इस सीरीज में हम ये जो यहाँ पर एक छोटा सा एक डॉट टाइप का होगा, देख रहे हैं एक मार्किंग लाइन सा जो ब्लिंक कर रहा है, तो यहाँ से प्लस माइनस करेंगे तो हमारा सीधा सीरीज जाएगा। और जैसे कि हमें अगर अपने इस 20PRO Octapad के आ, में जो इंस्ट्रूमेंट दिया हुआ है तो उन इंस्ट्रूमेंट को अगर हम चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि हम अभी बेस में ही हैं, यहाँ पर ये बेस ही है, तो बेस ही का हमें अगर चेंज करना है, ये जीरो जीरो वन है, तो अगर मैं पेज बटन को प्रेस करूँगा राइट वाले को, तो देखिए इस साइड आ गया और ये जीरो जीरो वन जो वन है उसके नीचे वो मार्क ब्लिंक कर रहा है, एरो जो भी चिन्ह है। तो यहाँ से जो है हम एक एक नंबर को चेंज कर सकते हैं। जैसे देखिए ये अलग आते जा रहा है, देखिए अब यहाँ पर जो है कोष्टक वाला हट गया है, तो इसका मतलब क्या है कि इस B D zero zero B D zero one two twelve बारह पर जो है ये नया ही हमारे ऑक्टोपेड में, इस 20 प्रो ऑक्टोपेड में दिया गया इंस्ट्रूमेंट है। अब मैं और प्लस करते जाऊंगा तो देखिए बी ट्वेल्व लिखा है, यहाँ पर बी इलेवन है। तो ये जो कोष्टक में है ना, तो ये हमारे ओल्ड ट्वेंटी ऑक्टोपेड के आ, नंबर के हिसाब से दिया गया है, ताकि जो ओल्ड ट्वेंटी यूज़र हैं तो उन्हें जो है ज़्यादा दिक्कत ना हो करके और सीधे वो जो है आ, अपने इंस्ट्रूमेंट में जा सकें। क्योंकि ट्वेंटी सीरीज़ जो ऑक्टोपेड है वो बहुत ही पॉपुलर ऑक्टोपेड है हमारे इंडिया में, और आज भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेशनल प्लेयर उसी को यूज करते हैं। तो उनके लिए भी सुविधा देना कंपनी का तो बनता ही है। और जैसे कि हम ट्वेंटी के हिसाब से ही अगर आगे बढ़ना चाहें तो हम इस एरो के चिन्ह को, इस जो भी ब्लिंक कर रहा है चिन्ह, इसको जो है हम इस कोष्टक वाले में ले आएंगे। तो देखिए इधर से चेंज होगा सीधे, ये तेरह है तो देखिए कैसा बढ़ेगा, ये चौदह हुआ, ये तेरह हुआ, ये चौदह, ये पंद्रह। एक मिनट आगे बढ़ते जाते हैं, उन्नीस बीस इक्कीस बीस, मैं एक जगह लेकर जाता हूँ आपको जहाँ पर नया चीज़ लगा हो कुछ। देखिए आ, ये ग्यारह नंबर पर सेम है दोनों। अब मैं इसमें प्लस करता हूँ तो बारह पर देखिए इधर का तेरह आ गया, ग्यारह बारह, एक बारह नंबर पे हमें नया इंस्ट्रूमेंट दिया गया है इस ऑक्टोपेड के हिसाब से। और ट्वेंटी प्रो के हिसाब से जो है सॉरी ट्वेंटी प्रो के सॉरी ट्वेंटी के हिसाब से जो है यहाँ पर कुछ आ, नहीं है, तो इसके बीच में दिया गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जो है इस पेज को समझे होंगे इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन के। तो मैं जो है पुनः एक बार और बता देता हूँ आपको, जैसे कि हम यहाँ इंस्ट्रूमेंट बटन प्रेस किए तो सबसे पहले जो है हमें इंस्ट्रूमेंट के सीरीज का सीरीज को चेंज करने का मिलेगा। ये बी डी लिखा हुआ है, ये एक सीरीज है, B D L S N T M, ये सब एक सीरीज हैं जिनमें अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट का जो है भंडार है। अब जो है हम राइट प्रेस करते हैं तो यहाँ से जो है हम इंस्ट्रूमेंट को चेंज कर सकते हैं, यानी कि नंबर वाइज चेंज कर सकते हैं। जैसे ये बेस बेस ड्रम का है ये, तो वन टू थ्री फोर इस तरह से। और ये जो है इस 20 प्रो ऑक्टोपेड के हिसाब से इंस्ट्रूमेंट प्लस होंगे। और यदि हमें जो है अपने ओल्ड 20 के हिसाब से प्लस करना है तो हम जो है यहाँ जाएंगे, B D sorry B zero one लिखा हुआ है, तो देखिए यहाँ पर ब्लिंक कर रहा है एक चिन्ह, तो इसमें जो है हम टू थ्री इस तरह से हम जा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन का आपको ज्ञात हुआ होगा। अब चलिए मैं जो है इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूँ, अब जो है मैं आगे बढ़ता हूँ। अब इसके बाद जो है टाइप स्विच। तो टाइप स्विच में हम क्या करते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए एक सिंगल टोन लगा हुआ है। कंपनी इसमें जो है दो टोन एक साथ नहीं देती, ये जो है ब्लैंक किट है, इसमें कुछ भर, इसमें कुछ भी पेज नहीं बना हुआ है। तो यहाँ पर टाइप ऑफ है, अगर ऑन करूँगा तो देखिए इसमें और एक इंस्ट्रूमेंट ऐड हो गया है। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से देखिए धीरे प्ले कर रहा हूँ तो केवल बेस, और ज़ोर से प्ले प्रेस कर रहा हूँ तो दोनों, ये दो हैं। अब देखिए इसमें धीरे प्रेस कर रहा हूँ मैं तो बेस, ज़ोर से करूँगा तो केवल सेकेंड जो हमारा सब लेयर है, इसमें जो है मेन लेयर और सब लेयर होता है, इसमें ए बैंक और बी बैंक नहीं होता, इसमें मेन लेयर और सब लेयर होता है। ये मेन लेयर है और ये सब लेयर है। अब इसमें जो है एक्स फेड दिया हुआ है, इसमें क्या होता है एक्स फेड में, जैसे मैं जितना ज़ोर से प्ले करते जाऊंगा तो हमारे सब लेयर का साउंड वो प्ले होते जाएगा धीरे धीरे। अगर मैं जितनी ज़ोर से प्ले करूंगा तो ये उतना धीरे धीरे नीचे आते जाएगा, साउंड कम होते जाएगा, और जो हमारा आ, सब लेयर का है उसका साउंड जो है नीचे से ऊपर उड़ते आएगा इस तरह से। देखिए अब जो है ज़ोर से एकदम प्ले करने से ये साउंड गायब ही हो जाता है मेन लेयर का हमारा। बस इसमें इतना फंक्शन है, इसे मैं अभी ऑफ कर देता हूँ और एक मिनट इसे ऑन कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये मेन लेयर या सब लेयर, जैसे कि हम यहाँ पर वॉल्यूम सेट कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर सब लेयर लिखा हुआ है। तो अगर मेन लेयर, ये पहले मेन लेयर पर ही रहेगा, अब यहाँ पर सब लेयर देखिए, जब मेन लेयर रहेगा तो यहाँ पर जो है दो बना हुआ है इस तरीके से, इस तरीके से। तो इधर वाला जो है, तो इधर वाला जो है वो है मेन लेयर। तो अगर इधर वाला पूरा अगर वाइट हो गया तो हमारा मेन लेयर है अभी, और पीछे वाला जो है वो वाइट हो गया तो हमारा सब लेयर, तो हमारा वो सब लेयर रहेगा। तो उस पर हम करके जो है अपना कोई भी इधर सेटिंग वगैरह करेंगे तो वो कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसमें जो है मेन लेयर ही कर लेता हूँ और टाइप को कर देता हूँ ऑफ। अब यहाँ से जो है आ, हम वॉल्यूम कंट्रोल करते हैं सबसे पहले किसी पेट का, जैसे इसका बढ़ाता हूँ, देखिए कम हुआ।
एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि हम जिस भी पेड को प्ले करते हैं तो उसका जो है आ, नंबर यहाँ पर शो होता है। देखिए मैं फाइव नंबर पेड को हिट कर रहा हूँ तो जैसे हम इसमें टाइप कर देते हैं तो भी रहता है सब लेयर मेन लेयर। देखिए यहाँ पर यहाँ पर देखिए दो लेयर लगा है करके दिखा रहा है, देख सकते हैं। अब चलिए मैं इसे ऑफ कर देता हूँ लेवल। अभी इसके बाद जो है कर्व, तो ये कर्व भी जो है दो या तीन जगह दिया हुआ है इस ऑक्टोपेड में। ये टचिंग है, ये और एक उसका टाइप है, ये भी। और जब आप फिक्स्ड में करेंगे तो जो है इसमें टचिंग काम नहीं आएगा। अब धीरे प्ले करें या जोर से, आवाज़ उतना ही आउटपुट होगा। अब इसके बाद चलते हैं हम ये पेज बटन की मदद से फिक्स्ड वैल्यू। तो ये फिक्स्ड वैल्यू किसमें काम करेगा जान रहे हैं? केवल जब आप ये फिक्स्ड को करेंगे, इस कर्व में फिक्स्ड करेंगे कर्व को, तभी जो है ये वॉल्यूम कम या ज़्यादा होगा। जैसे देखिए ये पूरा जीरो हो गया, ये काम कर रहा है। चलिए मैं इसको जो है फिक्स्ड नहीं लाइनर पे कर रहा हूँ। अब आगे बढ़ते हैं। पेड मिनिमम वॉल्यूम है ये, तो पेड मिनिमम वॉल्यूम में जैसे मैं धीरे बजा रहा हूँ तो आप इतना भी रख सकते हैं। मैं थोड़ा थोड़ा करके ही प्ले कर रहा हूँ, इतना। जब आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो खुद आपको समझ में आते जाएगा। अब चलिए पिच को जानते हैं। एक मिनट, और कुछ होगा तो बस इसमें और कुछ नहीं है। जैसे कि हम इधर रहते हैं कहीं पर भी, किसी भी स्विच की मैं बात कर रहा हूँ, सिस्टम की हो चाहे इसकी, तो जैसे कि हम उस स्विच को जब हम फर्स्ट टाइम प्रेस करते हैं तो जो फंक्शन आना चाहिए, जैसे कि ये वॉल्यूम स्विच को हम प्रेस करते हैं तो वॉल्यूम वाला सबसे पहले आता है, और अदर को प्रेस करते हैं तो डी के नाम से सबसे पहले आता है। तो जैसे हम अंदर रहते हैं और हमें अपने जो मेन जगह है उस पर आना होता है, तो हम क्या करेंगे, इधर इसको करके यहाँ से नहीं आएंगे, यहाँ से आएंगे तो फिर यही रहेगा, या फिर इस पेज बटन की सहायता से करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मैं सीधे वॉल्यूम को लाता हूँ, केवल इसी बटन को प्रेस कर देंगे तो वो जो है रीसेट होकर सेम उसी जगह पर आ जाता है।
अब चलिए हम पिच की ओर बढ़ते हैं। तो सॉरी, मैंने आ, कुछ करने के लिए किया था सभी बटन का, तो मैं जो है आपको बता रहा हूँ, तो उसके लिए फिर से मुझे करना पड़ रहा है। यहाँ पर है कोरस ट्यून, तो यहाँ पर मैं कोई आवाज़ ले लेता हूँ जिसकी मदद से जो है हम आ, कुछ ट्यून को समझ पाएँ। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ एल सीरीज का ले लेता हूँ एल ट्वेल्व, ताकि ये जो है अच्छे से समझ में आएगा, इसलिए मैं जो है इस इंस्ट्रूमेंट को ले रहा हूँ। तो चलिए मैंने ले लिया। अब पिच पर जाते हैं। तो जैसे कि कोई भी आ, सिंगर या कीबोर्ड वाला कहता है कि ट्यून हाई करो या लो करो, तो जैसे कि जितना पतला आवाज़ आपको चिल्लाता हुआ नज़र मतलब पता चलेगा आपको, तो आप जो है उतना प्लस करेंगे। अगर आपको उस टाइप का आवाज़ चाहिए जैसे एकदम हाई चिल्लाता हुआ जैसा लग रहा है उस टाइप से, तो आप प्लस करते जाएंगे। और यदि आपको मोटा आवाज़ चाहिए नीचे की तरफ, जैसे एकदम शांत टाइप से अगर आवाज़ करना है, तो उसके लिए जो है हम नीचे आते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम माइनस होते जाते हैं। देखिए कितना मोटा होते जा रहा है। और जितना हमें हाई रह, चाहिए रहेगा, देखिए, तो इस तरह से जो है हम इसमें ट्यून करते हैं। ये है कोरस ट्यून। अब इसके बाद आता है फाइन ट्यून। जैसे ये ज़ीरो है और मैंने वन किया, तो मान लीजिए मुझे लगता है कि इन दोनों के बीच जो है मैंने जो भी ट्यूनिंग किया है वो जो है अगर मैं प्लस कर रहा हूँ तो थोड़ा ज़्यादा हो जा रहा है, और माइनस और अगर ज़ीरो में कर रहा हूँ तो वो कम हो जा रहा है। तो उस सिचुएशन में जो है हम इस पेज बटन की सहायता से आगे आते हैं और फाइन ट्यून करते हैं। इसमें जो है फिफ्टी तक आप कर सकते हैं फाइन ट्यून। ये जो है दोनों के बीच का ट्यूनिंग होता है। अब इसके बाद आता है पेडल बेंड। तो पेडल बेंड में क्या होता है, इसका आवाज़ जो है एक बेंड टाइप से हो जाता है, एक भूतिया टाइप से आवाज़ आता है अगर आप पेडल यूज करते हैं तो। अब।